क्वेश्चन थर्टी थ्री का आर है, right circular cylindrical water tanker supplies water to colonies on the outskirts of a city and to nearby villages. तो देखिए इसमें बता रहा है कि एक right circular cylindrical water tanker है, यहाँ पे देख लीजिए water tanker यहाँ पे दिख रहा है, जिसका हाइट जो है ना वो सेवेंटी मीटर है और जिसका डायमीटर टू मीटर है। ये जो है एक शहर के बाहरी भागों में, कॉलोनियों में और आसपास के गांव में वाटर सप्लाई करता है। Each colony has a cuboidal water tank. तो यहाँ पे देखिए हर कॉलोनी के पास जो है ना ये एक cuboidal water tank है जो कि यहाँ पे स्क्रीन में आपको दिख रहा है। उसके बाद ये बोलता है in villages people come with matkas spherical clay pots to fill water for their household. तो जहाँ पे कॉलोनी में cuboidal water tank है वहीं पे गांव वाले मटका के द्वारा अपने घर के लिए पानी भरते हैं। यहाँ पे देखिए मटका भी दिया हुआ है जिसका डायमीटर जो है ना फोर्टी टू सेंटीमीटर है और ये एक स्फेरिकल शेप में है। इसमें क्वेश्चन फर्स्ट है how many colonies in total would one full tanker be able to supply. तो देखिए एक फुल टैंकर जो है ना वो कितने कॉलोनीज में वाटर सप्लाई कर सकता है। तो सबसे पहले इसमें हम लोग मान लेंगे कि let height, radius and volume of tanker are H one, R one and V one. उसके बाद length, breadth, height and volume of cuboidal water tank are L, B, H two and V two. और लास्ट में मानेंगे कि radius and volume of matka are R two and V three. अब इसमें फर्स्ट क्वेश्चन में जो पूछा है कि कितना एक टैंकर जो है ना वो कितने कॉलोनी के टैंक को भर देगा, तो उसके लिए यहाँ पे यूज करेंगे कि जो वॉल्यूम होगा टैंकर का उसको डिवाइड करेंगे वन cuboidal tank के वॉल्यूम से। तो सबसे पहले हम लोग वॉल्यूम ऑफ टैंकर निकालते हैं। तो देखिए volume of water tanker V one equal to pi R one square H one. R one जो है वन मीटर है, एच वन जो है ना वो सेवेंटी मीटर है, तो ये हो जाएगा सेवेंटी पाई मीटर क्यूब, क्योंकि यहाँ पे वन के स्क्वायर वन होगा तो सेवेंटी फाइव मीटर क्यूब जो है ना इसका हम लोगों को वॉल्यूम मिलेगा। अब seventy into twenty two by seven कर देंगे इसको, तो सेवन वन जा सेवन और सेवन टेजा, तो टू हंड्रेड ट्वेंटी मीटर क्यूब जो है ये हमको वॉल्यूम मिल गया किसका, जो water tanker है उसका। इसके बाद हम लोग वॉल्यूम निकालेंगे जो cuboidal water tank है जो कि कॉलोनी में जो होता है उसका। तो ये हो जाएगा volume of cuboidal water tank V two equal to L into B into H two. ठीक है, तो यहाँ पे एल का जो वैल्यू है वो सेवन है, बी जो है वो टू है और एच टू जो है ना वो थ्री है। तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो सेवन टू जा फोर्टीन और फोर्टीन थ्री जा फोर्टी टू हो जाएगा। तो ये फोर्टी टू मीटर क्यूब जो है एक cuboidal water tank का वॉल्यूम आएगा। यहाँ पे हमने लिख लिया है कि number of colonies to supply by one full tanker equal to volume of water tanker V one divided by volume of cuboidal water tank V two. ठीक है, अब वॉल्यूम ऑफ water tanker यहाँ पे टू हंड्रेड ट्वेंटी डिवाइडेड बाई फोर्टी टू करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हम लोग को मिल जाएगा फाइव डेसिमल टू थ्री, है ना। तो फाइव डेसिमल टू थ्री मिला तो अप्रोक्सीमेटली क्या होगा, ये फाइव कॉलोनीज को एक फुल water tanker जो है ना वाटर सप्लाई करेगा।
तो उसको आंसर में लिखेंगे the tanker can supply water to five colonies. इसमें क्वेश्चन नंबर टू है, if a tanker supplies water to three colonies and then goes to a village where 400 people fill their matkas, रफली how much water is supplied by the tanker in all, give your answer in metre cube. तो देखिए टैंकर जो है ना तीन कॉलोनी में वाटर सप्लाई करने के बाद एक गांव जाता है जहाँ पे 400 लोग हैं, 400 पीपल हैं, उनके मटका को भरता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है कि कितना वाटर वो सप्लाई करता है और ये जो आंसर है give your answer in metre cube, इसको मीटर क्यूब में देना है। शो your work, work को दिखाना भी है। और यहाँ पे नोट दिया हुआ है कि assume all the tanks matkas are completely filled without any loss of water, कि सारे टैंक और मटका जो है ना वो पानी से भरे हुए हैं, कोई भी पानी का लॉस नहीं हुआ है। और take pi as twenty two by seven, use ten lakh centimetre cube equal to one metre cube. तो यहाँ पे पाई को ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है और टेन लाख सेंटीमीटर क्यूब के जगह में वन मीटर क्यूब हमको यूज करना है। अब सेकेंड में सबसे पहले वॉल्यूम ऑफ वन मटका कैलकुलेट करेंगे। तो वॉल्यूम ऑफ वन मटका V three equal to four by three pi R two cube हो जाएगा। यहाँ पे फोर बाई थ्री पाई का वैल्यू बोला है कि ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है और यहाँ पे आर टू जो है वो फोर्टी टू बाई टू होगा, इसका क्यूब हो जाएगा। इसको जाके सॉल्व करेंगे तो हमको यहाँ पे मिलेगा इसका वॉल्यूम thirty eight thousand eight hundred eight centimetre cube. और इसको अगर हम लोग मीटर क्यूब में कन्वर्ट करेंगे तो जो इसमें दिया हुआ है तो ये हो जाएगा रफली zero decimal zero four metre cube, ठीक है ना। तो मीटर क्यूब में हमने कैसे कन्वर्ट किया है तो देखिए thirty eight thousand eight hundred eight को आप अप्रोक्सीमेटली फोर्टी थाउजेंड मान लीजिए और इसको फिर टेन लाख से डिवाइड कर दीजिए तो ये हमको मिलेगा zero decimal zero four metre cube, ठीक है। क्योंकि जो आंसर बोल रहा है ना वो हमको मीटर क्यूब में देना है। तो यहाँ पे देखिए टोटल जो matkas है ना वो फोर हंड्रेड matkas हैं, तो वॉल्यूम ऑफ फोर हंड्रेड matkas, ठीक है ना। तो चार सौ मटके के जो वॉल्यूम है ना उसको निकालेंगे तो zero decimal zero four into four hundred और इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हमको मिलेगा सिक्सटीन मीटर क्यूब, ठीक है। इसके बाद देखिए volume of three cuboidal tanks है ना, जो cuboidal टैंक्स है उसके वॉल्यूम को हमने फाइंड आउट कर लिया है, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे थ्री इंटू फोर्टी टू है ना, फोर्टी टू मीटर क्यूब हमने फाइंड आउट किया है, तो हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स और फोर थ्री जा twelve, one hundred twenty six metre cube हो जाएगा। तो टोटल वाटर सप्लाइड जो है ना इन दोनों का सम हो जाएगा। उसको लिखेंगे कि volume of water supplied by the tanker equal to volume of four hundred matkas plus volume of three cuboidal tanks, तो हो जाएगा sixteen plus one hundred twenty six equal to यहाँ पे हम लोगों को मिल जाएगा one hundred forty two metre cube. ये क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा।